लंबे समय से सलाखों के पीछे बंद उत्तर प्रदेश के बाहुबली और पूर्व सांसद Atiq Ahmed का नया ठिकाना अब अहमदाबाद की जेल है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा Atiq Ahmed पर सख्ती दिखाने के बाद उत्तर प्रदेश की सरकार ने अतीक की जेल बदल दी है। अतीक को पहले इलाहाबाद के नैनी जेल लाया गया और फिर वहां से Vaeranasi एयरपोर्ट लाया गया, जिसके बाद अधिकारियों की एक टीम के साथ पहली फ्लाइट से अतीक को अहमदाबाद के लिए रवाना कर दिया गया। आपको बता दें कि Atiq Ahmed पर कई मामले चल रहे हैं, जिसकी वजह से वो जेल में हैं। अप्रैल में सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली एक बेंच ने सीबीआई को Atiq Ahmed और उनके सहयोगियों के खिलाफ जांच का आदेश दिया था। अदालत का ये आदेश real estate dealer Mohit Jaiswal के कथित अपहरण और अत्याचार के मामले में दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान उत्तर प्रदेश की सरकार ने Atiq Ahmed के खिलाफ जारी सभी केसों की जानकारी दी। सरकार के मुताबिक Atiq Ahmed के खिलाफ उन्नीस सौ उनासी से 2019 तक कुल 109 केस लंबित हैं। इनमें 17 केस धारा 302, 12 केस गैंगस्टर एक्ट, 8 केस आर्म्स एक्ट और 4 केस गुंडा एक्ट के मामले में दर्ज है। सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक Atiq Ahmed के खिलाफ 8 केस 2015 से 2019 में दर्ज किए, जिनमें अभी जांच चल रही है। इन केसों में दो केस 302 के भी शामिल हैं। Atiq Ahmed उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल का बड़ा बाहुबली नाम है। पूर्वांचल और इलाहाबाद में सरकारी ठेकेदारों, खनन और उगाही के कई मामलों में अतीक का नाम अक्सर गूंजता रहता है। Atiq Ahmed के खिलाफ उत्तर प्रदेश के Lucknow, कौशाम्बी, चित्रकूट, इलाहाबाद ही नहीं बल्कि बिहार राज्य में भी हत्या, अपहरण, जबरन वसूली के मामले दर्ज हैं। अतीक के खिलाफ सबसे ज्यादा मामले इलाहाबाद जिले में ही दर्ज हुए हैं। Vaeranasi से विपिन मिश्रा की रिपोर्ट।